आज के वीडियो में सीखेंगे बैकलेस कुर्ती की कटिंग व स्टिचिंग करना। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बीच में छोड़ना नहीं है, पूरा लास्ट तक देखना है, जिससे हर एक स्टेप अच्छी से समझ में आए, कोई भी स्टेप बीच में छूटने ना पाए। तो फ्रेंड्स, आइए हमारे साथ वीडियो को शुरू करते हैं। बैकलेस कुर्ती को हम अस्तर वाले फैब्रिक में कट करेंगे तो उसके लिए हमें अस्तर लेना है और मेन फैब्रिक ले लेना है। मेन फैब्रिक को डबल फोल्ड में कुछ इस तरह से बिछा लेना है लंबाई में, फिर से चौड़ाई में डबल फोल्ड करना है क्योंकि दोनों पल्लों को एक बार में कट करना है। फैब्रिक को उतना ही फोल्ड करें जितने की ज़रूरत हो, एक्स्ट्रा फैब्रिक फोल्ड ना करें। कुर्ती कट करने से पहले मेजरमेंट जानेंगी। तो गाइस, इसका चेस्ट चौंतीस साइज है, कमर बत्तीस साइज है, हिप का साइज पैंतीस इंच है और लेंथ चालीस इंच है। तो इसी के अकॉर्डिंग हम कुर्ती की कटिंग करेंगे। सबसे पहले लंबाई का निशान चालीस इंच का लगा लेंगे, डेढ़ से दो इंच मार्जिन छोड़ देना है नीचे की साइड। सबसे पहले शोल्डर का निशान लगाएंगे साढ़े छः इंच पर, क्योंकि गाइस ये बैकलेस कुर्ती है तो शोल्डर की चौड़ाई थोड़ी ज़्यादा रखेंगे। आर्मोल की लंबाई सात इंच रखेंगे कुछ इस तरह से। शोल्डर से टेप को रखना है। कमर का निशान लगाएंगे तेरह इंच पर, हिप का निशान लगाएंगे बीस इंच पर। तो इसी निशान पर हमारी चेक खुलेगी और इसी निशान पर हिप का निशान आएगा। और इस तरह आर्मोल वाले निशान पर टेप को रखना है। चेस्ट का निशान लगाना है चौंतीस साइज के हिसाब से साढ़े आठ इंच का निशान लगाना है। कमर का निशान बत्तीस साइज के हिसाब से आठ इंच का निशान लगाना है। हिप का निशान पैंतीस साइज के हिसाब से सवा आठ इंच का लगा लेना है। और इस तरह स्केल से सारे पॉइंट को मिला लेना है। तो फ्रेंड्स, हमने उतना ही फैब्रिक फोल्ड किया है जितने की हमें ज़रूरत है। हमारा फैब्रिक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और इस तरह बाहर की साइड मार्जिन के लिए दो दो इंच का निशान लगा लेना है। स्केल से सीधा लाइन करना है। तो गाइस, हमारा ये कुर्ती मीडियम साइज का है। अब हम दामन का निशान लगाएंगे। उसके लिए हमें हिप का नाप ले लेना है। जितना हिप हो उतना ही हम दामन का निशान लगाते हैं। तो गाइस, अगर दामन ज़्यादा रखना हो तो हाफ इंच या एक इंच दामन का निशान बढ़ाकर भी लगा सकते हैं, लेकिन हमारा मीडियम साइज का कुर्ती है तो हम इतना ही निशान लगाएंगे, हमारा बिल्कुल परफेक्ट शेप आएगा। और इस तरह आर्मोल की साइड गुलाई देंगे। तो हमारे कुर्ती की ड्राफ्टिंग हो चुकी है। इसी ड्राफ्टिंग पर हम फाइनली कटिंग कर लेंगे, जो कि हमने कटिंग को कर लिया है। तो गाइस, हमारे दोनों पार्ट्स एक ही बार में कट हो गए हैं और हर पॉइंट पर कट लगा लेंगे, जिससे हमें स्टिचिंग करते समय कोई भी परेशानी नहीं होगी।
तो हमारे दोनों पल्ले एक बार में ही कट हो गए हैं और इस तरह हमारा शोल्डर की साइड फैब्रिक जुड़ा हुआ है दोनों पल्ले, तो इस तरह कट लगाकर अलग अलग कर लेंगे। अब हम लाइनिंग पर कुर्ती कट करेंगे तो लाइनिंग को डबल फोल्ड में बिछा लेना है। तो गाइस यहाँ पर जो हमने लाइनिंग लिया हुआ है वो जो ब्लाउज में अस्तर लगती हैं, दो अस्तर लिए हुए हैं और इस तरह डबल फोल्ड में बिछा लेना है। दोनों लाइनिंग को अच्छे से डबल फोल्ड करके बिछा लेना है और उसी के ऊपर कुर्ती को सेट कर लेना है कुछ इस तरह से। तो देख सकते हो गाइस वीडियो में लाइनिंग पर निशान लगाते समय फ्रेंड्स ध्यान रखना है, बढ़ा के निशान लगाना है, लगभग हाफ इंच या एक इंच बढ़ाकर निशान लगाना है। जब हम कुर्ती के साथ लाइनिंग को स्टिच कर लेंगे तो हम फिनिशिंग देंगे और इस तरह हमने लाइनिंग को कट कर लिया है। तो फ्रेंड्स अब हम कुर्ती स्टिचिंग करेंगे, उससे पहले हम गला कट करेंगे। तो इस तरह टेप को रखना है और ढाई इंच दो पॉइंट निशान लगा लेना है चौड़ाई में। लंबाई का निशान छः इंच पर लगाएंगे और नीचे की साइड चौड़ाई तीन इंच रखेंगे और इस तरह बॉक्स बना लेंगे, गोलाई देंगे और इसी निशान पर कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स हम बिना बुकरम की नेक बनाएंगे और नेक बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनाएंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना जिससे कहीं भी आपका स्टेप छूटे नहीं। और इस तरह पिन से सिक्योर कर लेना है और इसी तरह हम दूसरे वाले पार्ट्स में नेक कट करेंगे। ऊपर की चौड़ाई हम ढाई इंच दो पॉइंट रखेंगे और गहराई सेवन इंच यानी कि सात इंच रखेंगे। नीचे की चौड़ाई तीन इंच रखेंगे और इस तरह बॉक्स बना लेंगे, गोलाई का शेप देंगे। तो गाइस ये हमारा बैक वाला पार्ट है यानी कि पीछे वाला पल्ला रहेगा और इस तरह इसी निशान पर कटिंग कर लेंगे, पिंस को हटा देंगे। लाइनिंग को कुछ इस तरह से बिछा लेंगे और उसी के ऊपर मेन फैब्रिक को सेट करेंगे। पिन लगाकर अच्छे से सिक्योर कर लेना है। तो गाइस जो हमारा मेन वाला पार्ट्स है उल्टी साइड ऊपर की ओर रखना है और जो सीधी साइड है उसे अंदर की ओर रखना है, क्योंकि अंदर ग्राउंड सिलाई लगाएंगे तो हम पल्ले को पलटकर सीधा कर लेंगे। और इस तरह दो पॉइंट मार्जिन छोड़कर सिलाई को लगा लेना है और इस तरह बूट को घुमा लेना है। शोल्डर पर भी सिलाई लगा लेना है क्योंकि शोल्डर की भी सिलाई हम अंदर ग्राउंड रखेंगे। और शोल्डर से सिलाई को घुमाकर आर्महोल की साइड सिलाई को लगाना है।
और इसी तरह हम दूसरे वाले आर्मोल में सिलाई लगाएँगे, क्योंकि आर्मोल से लेकर हम पूरा ऊपर की साइड अंडरग्राउंड रखेंगे। हम कोई इसमें बुकरम नहीं डालेंगे और बहुत ही सरल तरीके से हम कुर्ती स्टिच करना सिखाएँगे। तो गाइस अगर इस तरह से स्टिचिंग करेंगे तो बहुत ही जल्दी कुर्ती स्टिच कर लेंगे और बहुत ही फिनिशिंग के साथ। और इस तरह जो हमारा लाइनिंग है उसको हम कट करेंगे और कट्स लगा लेंगे। कट्स अच्छे से लगाना है क्योंकि सिलाई बिल्कुल भी ना कटे। जो हमारा मेन फैब्रिक से जो बाहर है लाइनिंग उसे मेन फैब्रिक के बराबर में कट करना है और इस तरह कट लगा लेना है क्योंकि अच्छी फिनिशिंग के लिए कट बहुत ज़रूरी है। पिंस को हटा देंगे और पलट कर फैब्रिक को सीधा कर लेंगे। तो गाइस जो कि हमने कर लिया है। अब हमें अच्छी फिनिशिंग के लिए टॉप स्टिच लगानी है ऊपर से। इससे हमारा लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों अच्छे से सेपरेट हो जाएँगी और बिल्कुल भी लाइनिंग बाहर की तरफ दिखाई नहीं देगा। तो सिलाई लगाते समय ध्यान रखें फ्रेंड्स, एक बूट का मार्जिन छोड़कर सिलाई लगाना है जिससे हमारी सिलाई अच्छी लगे दिखने में। तो इस सिलाई से ऐसा लगेगा जैसे कि हमने अलग से पट्टी लगाकर फोल्ड किया है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने गले में भी एक पैर का मार्जिन छोड़कर सिलाई को लगाया हुआ है और इस तरह शोल्डर पर सिलाई को घुमा लेना है। शोल्डर पर किनारे सिलाई लगानी है और आर्मोल की साइड हमें एक पैर का मार्जिन छोड़कर सिलाई लगानी है कुछ इस तरह से। तो देख सकती हो गाइस, इसे ध्यान देकर देखना है क्योंकि हर स्टेप अच्छी से देखना है। पल्ले को पलटकर उल्टी साइड में बिछा लेना है और बीचों बीच सिलाई लगा लेनी है कुछ इस तरह से। तो फ्रेंड्स आप सोच रहे होंगे ये बीच में क्यों सिलाई लगाई है, तो सिलाई इसलिए लगाई है क्योंकि हमने पिन से सिक्योर नहीं किया है, इसलिए हमने बीचों बीच में सिलाई को लगा लिया है। जब हम लाइनिंग को मेन फैब्रिक के साथ अटैच करेंगे तो हमारे फैब्रिक में बिल्कुल भी सल नहीं बनेगी और अच्छी फिनिशिंग के साथ एक ही बार में लाइनिंग को हम मेन फैब्रिक के साथ अटैच कर लेंगे कुछ इस तरह से। तो गाइस अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि अगर आप बेल आइकन प्रेस नहीं करेंगे तो हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंच पाएगा और हमारे वीडियो नहीं देख पाएंगी। तो गाइस हमारी वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को जल्दी से ऑन कर लें और इस तरह हम लाइनिंग के बॉटम में सिलाई लगा लेंगे। एक बार फोल्ड करेंगे, दूसरी बार पलटकर सिलाई लगा लेना है कुछ इस तरह से।
मेन फैब्रिक से बाहर जो लाइनिंग है, उसको हम मेन फैब्रिक के बराबर में कट कर लेंगे कुछ इस तरह से, क्योंकि फ्रेंड्स हमने मेन फैब्रिक से बढ़ाकर लाइनिंग को कट किया है लगभग एक इंच, तो उसको हम फिनिशिंग देंगे और इसी तरह से हम फ्रंट वाले पल्ले को कंप्लीट कर लेंगे। तो गाइस हमने दोनों पल्लों को कंप्लीट कर लिया है। अब हम इस तरह से टेप रखेंगे और फिटिंग के निशान लगाएंगे। सबसे पहले पल्ले को उल्टी साइड में स्ट्रेट बिछा लेना है। चौंतीस साइज के हिसाब से हम सत्रह इंच पर कुछ इस तरह से निशान लगाएंगे, क्योंकि हमें हाफ में निशान लगाना है। कमर का साइज बत्तीस है तो फ्रेंड्स हम सोलह इंच पर निशान लगाएंगे। तो ध्यान रखना है फ्रेंड्स, हमें दोनों साइड बराबर में जगह छोड़नी है और इस तरह सोलह इंच पर निशान लगा लेंगे। हिप का साइज पैंतीस इंच है तो साढ़े सत्रह इंच पर निशान लगाएंगे और इस तरह हमें बराबर में ही जगह छोड़नी है दोनों साइड और इस तरह हम शेप देंगे। अगर इस तरह निशान लगाकर फिटिंग की सिलाई लगाएंगी तो हमारी फिटिंग एक ही बार में अच्छी आएगी। और इस तरह पल्ले को पलटकर सीधी साइड में बिछाएंगी और उसी के ऊपर दूसरे पल्ले को उल्टी साइड में रखेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हो जो हमारा फैब्रिक का सीधा साइड है उसको हमने अंदर की तरफ रखा है और इस तरह अच्छे से शोल्डर को मिला लेना है और सिलाई को लगा लेना है। इसी तरह हमें दूसरे साइड शोल्डर को मिलाना है और सिलाई को लगा लेना है। अब हमें पल्ले को स्ट्रेट बिछा लेना है और इस तरह जो पीछे साइड का मार्जिन है उसको हमें बैक साइड में पलट लेना है और इस तरह टॉप स्टिच लगा लेनी है। इससे हमारे पीछे साइड का जो मार्जिन है वो अच्छे से सेट हो जाएगा और उठा हुआ दिखाई नहीं देगा। अब हमें इस तरह दोनों पल्लों को पलट लेना है उल्टी साइड में और फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है। तो निशान हमारे लगे हुए हैं, हमें फिटिंग की सिलाई लगाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी और एक ही बार में हमारी अच्छी फिटिंग आ जाएगी। और इसी तरह से हमें दूसरी साइड में सिलाई को लगा लेनी है। अब हमें चेक को फोल्ड करना है तो इस तरह एक बार फोल्ड करेंगी, दूसरी बार पलट कर सिलाई लगाएंगी कुछ इस तरह से। फैब्रिक को बराबर में फोल्ड करना है, कम ज़्यादा नहीं करना है।
और यहाँ देख सकते हो गाइस, अच्छे से सिलाई को चीर लेना है। और जो सिलाई लगी हुई है उससे हमें लगभग हाफ़ इंच ऊपर तक बूट ले जाना है और इस तरह सुई को अंदर रखना है। बूट को दूसरी साइड चेक पर घुमा लेना है कुछ इस तरह से। सुई को अंदर रखना है और नीचे साइड के लिए बूट को घुमा लेना है। और इसी तरह हम दूसरी साइड फैब्रिक को फोल्ड करके सिलाई को लगा लेंगे। तो इस तरह हमने दोनों साइड के चेक को कंप्लीट कर लिया है। अब हम दामन को फोल्ड करेंगे। एक बार फोल्ड करेंगे, दूसरी बार पलटकर सिलाई लगा लेंगे। इस तरह सुई को बिल्कुल किनारे पर रोक देंगे और इस तरह दूसरी साइड के चेक को मेजर कर लेंगे। जितना फैब्रिक एक्स्ट्रा हो उसको हम फोल्ड करके सिलाई लगाएँगे। तो उसी में एक बार पलटेंगे, एक बार पलट कर सिलाई लगा लेंगे कुछ इस तरह से। तो गाइस मेजर ज़रूर कर लेना है, नहीं तो हमारे एक साइड का पल्ला छोटा हो जाए और एक साइड का बड़ा निकल जाए। और इस तरह जो हमारे फिटिंग का मार्जिन है उसमें हम लहरिया कट करेंगे कुछ इस तरह से। तो गाइस यहाँ चेक की साइड देख सकते हो। तो इस तरह दोनों साइड के फैब्रिक को इस तरह स्टेट में पकड़ लेना है और एक तिरछा कट लगाना है। इससे हमारे चेक में बिल्कुल भी घुमाव नहीं आएगा और चेक की साइड अच्छी फिनिशिंग आएगी। और इस तरह हमने लटकन बनाकर कंप्लीट कर लिए हैं पहले ही, तो इसको हम बैक गले में सेट करेंगे। तो गैस हम हर एक वीडियो में लटकन बनाना बताते हैं। और इस तरह ऊपर जो शोल्डर की सिलाई लगी हुई है तो शोल्डर से टेप को रखना है, दो इंच नीचे हमें लटकन को लगाना है। तो गाइस ध्यान रखना है, डोरी में नोट ज़रूर लगा लेनी है, इससे हमारी डोरी खुलेगी नहीं। और उसके बाद में इस तरह से टक कर लेना है तो अच्छी हमारी डोरी में मजबूती आ जाएगी और बिल्कुल भी उछलेगी नहीं। और इसी तरह हमें दूसरे साइड गले में डोरी को लगा लेना है, पहले डोरी में नोट लगा लेना है और उसके बाद में मेजर करके जहाँ पर निशान आए वहीं पर हमें डोरी को टक कर लेना है कुछ इस तरह से। अब हम इसका फाइनल लुक दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स फाइनल लुक कुछ हमारा इस तरह से आया हुआ है। तो फ्रेंड्स इसकी फिनिशिंग देख सकते हो, गले में बिल्कुल भी हमने बुकरम नहीं डाला है, आर्महोल की साइड हमने कोई पट्टी नहीं लगाई है, हमने इसको लाइनिंग के साथ ही अंडरग्राउंड सिलाई लगाकर पूरा कुर्ती को सेट किया हुआ है। तो फ्रेंड्स अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।